तो नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। तो जैसे आपने मेरी पुरानी वीडियो देखी होगी कि आप अपना Schengen का वीज़ा कैसे डाल सकते हो, उसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन आप कैसे कर सकते हो, तो ये उसी का पार्ट टू है। आज की ये वाली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि परफेक्ट कौन से दस डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने होते हैं एम्बेसी में जब आप अपना वीज़े के एप्लीकेशन के लिए जाएँ। तो अंत तक जुड़े रहिए इस वीडियो में, मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा कि कौन-कौन सी चीज़ें और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए अपने Visa Application के लिए, ठीक है। तो सबसे पहली बात हो गई और नंबर वन पे आता है आपका वैलिड Passport, जिसकी वैलिडिटी एटलीस्ट सिक्स मंथ की होनी चाहिए जब भी आप अपने वीज़े के लिए जाए। और उसी के साथ एक एडिशनल बात यह है कि आप अपना Schengen Visa 180 दिन से पहले नहीं लगा सकते। तो मानो कि आपकी ट्रैवल डेट आज की डेट से 180 दिन बाद की नहीं होनी चाहिए, उससे पहले ही आप पहले की डेट होनी चाहिए, तभी आप डाल सकते हो, ठीक है। दूसरी चीज़ हो गई आपका Application Form, तो वो डिपेंड ऑन कंट्री है, आप कहाँ पे प्लान कर रहे हो जाने का। मैंने इटली का किया था तो मेरा आपको इटालियन एम्बेसी की वेबसाइट पे ही मिल जाएगा। मैं वेबसाइट डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि आपको कहाँ से वो फॉर्म डाउनलोड करना है। आप उसको ऑनलाइन भी भर सकते हैं, ऑनलाइन इन द मीन्स कि आप कंप्यूटर में भर के उस प्रिंट निकाल उसके प्रिंट निकाल सकते हैं। वो आपको ये सारे जो दस डॉक्यूमेंट्स है वो आपको फिजिकल उसकी प्रिंट निकाल के एक साथ बंच में आपको लेके जाने हैं एम्बेसी जब भी आपकी इंटरव्यूज़ की डेट हो, ठीक है। तो दूसरी चीज़ ये होगी आपका Application Form, जो कि आपने अपनी ही कंट्री के हिसाब से चूज़ करके वहाँ से डाउनलोड करना है, ठीक है। तीसरी चीज़ हो गई और मेन इंपॉर्टेंट हो गई कि Cover Letter, आपका Cover Letter आपको लेके जाना है। लेकिन मैं उसको थोड़ा डिस्क्राइब करना चाहूँगा तो ताकि व्यूअर्स को पता चले। Cover Letter बस एक नॉर्मल सी चीज़ होती है, लेकिन उस पर आपका वीज़ा आने का चांसेस बहुत बड़ा होता है। तो आप कैसे बना सकते हो वो मैं आपको बताऊंगा कि आप बना कैसे सकते हो वो Cover Letter। तो Cover Letter के लिए मैं जो मैंने बनाया था वो फॉर्मेट मैं नीचे दे दूंगा, उसमें बस आपने अपने हिसाब से डेटें चेंज करनी है और अपना प्लेस चेंज करना है। उस पर एक अलग से वीडियो बन सकती है क्योंकि मैं उस पर दस मिनट आपको समझाऊंगा कि Cover Letter कैसे बनाते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं बस ये बोलना चाहूँगा कि आपके Cover Letter के ऊपर ही आपका वीज़ा डिपेंड होता है। चौथी चीज़ होगी आपके Passport साइज़ फ़ोटो, जो कि आपको दो लेके जाने हैं रिसेंट वाले, और वो भी जो Schengen Visa की एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग हो उस डायमेंशन से आपको लेके जाने हैं। पांचवी चीज़ होगी आपका Travel Insurance, और मैंडेटरी है, आपको लेके ही जाना पड़ेगा, और वो भी तीस हज़ार यूरो से ऊपर का आपको कवर देता हो वो वाला आपको चाहिए। वो बेसिकली आप अपनी बैंक से ले सकते हो या फिर आप प्राइवेट एजेंट से भी ले सकते हो, वो उसकी भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। छठी चीज़ है आपको अपना travel plan. Travel plan in the sense कि उसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। ए अगर हम चुने तो वो हो गया आपका बुकिंग रेफरेंस, आपकी हर एक दिन की बुकिंग आपको उसमें दिखानी है, वो जो कि आप वो बुकिंग डॉट कॉम से कर सकते हो। जो भी होटल्स या हॉस्टल आपके डेस्टिनेशन से नज़दीक है जहाँ पे आप घूमना चाहते हो, वो वाली आप कर सकते हो। और मेक श्योर करें कि आपके पैसे ना बिगड़े, आपको वीज़ा लगे या ना लगे, उस हिसाब से आप वो जो प्रीपेड ना हो, जो पे ऑन द प्रॉपर्टी हो, वो वाली आप होटल्स बुक कर सकते हो। उसमें दूसरी कैटेगरी होगी बी, जिसमें आपको अपनी फ़्लाइट डिटेल्स देनी है कि आप कहाँ, कब, कौन सी तारीख को जा रहे हो और कौन सी तारीख को उधर से आ रहे हो। तो आपने दो टू वे की आपको अपनी फ़्लाइट डिटेल्स देनी है। वो हो गया छठा आपका ट्रैवल प्लान। सातवीं चीज़ हो गई कि आपको देना है अपना अकाउंट स्टेटमेंट, बैलेंस प्रूफ। तो वो मैं दो कैटेगरी में डिवाइड करूँगा। एज ए Student अगर कोई Student अप्लाई कर रहा है तो और, और अगर वो उसके पास सेविंग है इनफ तो तो वो अपना bank statement last three months का दिखा सकता है कि ये कांस्टेंट अमाउंट आपके अकाउंट में जमा है और वो स्टेबल है और आप ये ट्रैवल ट्रिप अफोर्ड कर सकते हो। और दूसरी दूसरे लो, वो लोग हो गए जो कि वो जॉब करते हैं, जो एक आ, उनकी सैलरी स्लिप आती है, वो लोग अपनी तीन मंथ की पे स्लिप भी दिखा सकते हैं और लास्ट सिक्स मंथ की बैंक स्टेटमेंट लगा सकते हैं। आपको ये चीज़ें लगानी इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इस पे ही आपका वीज़ा डिपेंड होता है। वो सारी चीज़ें देखते हैं कि आप उधर माइग्रेंट तो नहीं हो जाओगे, आप इनलीगल नहीं हो जाओगे, इसलिए आपको वो सारी चीज़ें डिटेल में मांगते हैं। और अगर कोई Student है, माइनर है या या तो उसकी उम्र अठारह साल से नीचे और वो ये चीज़ करना चाहता है तो उसको बस उसके पेरेंट्स का एक अग्रीमेंट फॉर्म लगेगा कि हाँ हमें कोई दिक्कत नहीं है, आपका बच्चा, हमारा बच्चा घूमने जाए तो। बस वो एक फॉर्म होता है, वो आप ऑनलाइन ही डाउनलोड कर सकते हो शेंगेन की वेबसाइट से, ठीक है। आठवीं चीज़ हो गई, आपको चाहिए अगर आप सैलरी अगर आप जॉब करते हो तो आपको चाहिए NOC. NOC non obligation certificate होता है, जो कि आप अगर जॉब कर रहे हो तो आपको एक लीव मिली हुई है आपके हॉलीडेज़ के लिए, वो वाला आपको सर्टिफिकेट देना होता है। और अगर आप Student हो और आप छुट्टियों पे जा रहे हो तो बस आपको अपना टाइम टेबल दिखाना है कि इस डेट से इस डेट पे मैं अपनी छुट्टियों के लिए इटली या तो फिर यूरोप जा रहा हूँ, तो मुझे उसके लिए शेंगेन चाहिए। आपको ये मेंशन करना ज़रूरी है। और अगर आप Student हो और आप छुट्टी लेके जाना चाहते हो तो तो आपको भी सेम नो ऑब्लिगेशन सर्टिफिकेट लगेगा कि मेरी स्कूल को कोई दिक्कत नहीं है, मेरी पढ़ाई में कोई इफ़ेक्ट नहीं कर रहा, इसलिए मेरे को ये वाला सर्टिफिकेट है मेरे पास और मुझे ये वीज़ा चाहिए। नौ नौ नंबर पे चीज़ हो गई जो मैंने आपको बताया हो कि वो माइनर वाली, अगर माइनर है आप तो आपको अपने पेरेंट्स का वो सर्टिफिकेट लगेगा। बस ये सारी चीज़ें हैं आपको वहाँ पे लेके जानी है और मेक श्योर करना है कि आप अपने ये सारी चीज़ें जैसे मैंने बोली वैसे आप लाइन में लगाएँ। बेटर कंडी बेटर आप ये कर सकते हो कि आप क्या करें, सबसे पहले अपना Cover Letter लगाएँ। Cover Letter के बाद अपना अपना Application Form रखना है, जो कि वो Cover Letter में सारी चीज़ें पढ़ेगा, फिर Application Form आपका देखेगा, अगर उसमें कुछ कमी हुई तो वो आपको देगा। बस आपने Cover Letter, Application Form, फिर हो गया आपका ट्रैवल का सारा प्लान, जैसे आपकी होटल्स बुकिंग और फ्लाइट टिकट, फिर आपका बैलेंस प्रूफ, अगर सैलरी स्लिप है तो आपकी सैलरी स्लिप, बस आपके Passport साइज़ के फ़ोटो आपने अपने पास रखने हैं और आपका Passport, ये ओरिजिनल चीज़ें, उसके साथ आपका बैलेंस प्रूफ, फाइनेंशियल प्रूफ, वो सारी चीज़ें अपने कवर वो कवर में लेके आपने आधे घंटे पहले अपने interview के लिए जाना है। बाकी होप फॉर द बेस्ट कि आपका लग जाए। मेक श्योर करें कि आप Cover Letter वाली video देखें और Cover Letter में जो जो चीज़ें मेंशन करनी होती है वो मैं आपको आगे वाले video में बताऊंगा और उसी पे आपका वीज़ा लग जाएगा। जय हिंद, जय भारत।